पास अच्छा भला टाइम है और अच्छे, अच्छे भले टाइम को भुनाना सीखिए प्लीज, समझ में आया? सोनली पहले तो हो सकता है पिछले इस फर्स्ट अटेम्प्ट से पहले मैं ये सेंटेंस यूज करता था 80% तुम्हारी 20% हमारी, अब 100% तुम्हारी खुद की। अभी देख के आए हो, अभी क्या हो रहा था कि हम पूरे सेशन में ये बता रहे थे कि पेपर ऐसा आएगा, पेपर में ऐसा होता है, पेपर में ये किया जाता है, पेपर में आपको ऐसे सोचना है, ये वाला टॉपिक रिवाइज करना है। तो उस गाइडेंस के अकॉर्डिंग आप लोगों ने की है मेहनत और उस मेहनत को आपने जाके पेपर में टेस्ट किया या फिर अपनी पूरे पूरा आ, पूरा का पूरा जान लगाया। अब मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं, first thing I am particularly talking about, पहले तो पूरा पेपर बताइए कि आपका स्कोर कितना आ रहा है। एक बार सभी लोग अपना अपना एक्सपेक्टेड स्कोर लिख के भेजेंगे ताकि मुझे थोड़ा आइडिया लगे कि आप कहां लाई कर रहे हैं। पूरी है, फिर पढ़ाई स्टार्ट करेंगे। जिनका 180 प्लस है, ठीक है, बिसाइड्स की कुछ चैप्टर्स कंप्लीट नहीं हुए थे, that means ये कहलाता है गुड या फिर वेरी गुड कैटेगरी आप बोल सकते हो, this is very good category, ठीक है, हाँ है ना। आपको क्या करना है, मोर प्रैक्टिस पे ध्यान देना है और सवाल लगाइए प्लीज। हाँ, मोर प्रैक्टिस पे ध्यान दीजिए। जाते जाते कुछ चैप्टर्स का हो सकता है आपने सिर्फ पीवाईक्यू सॉल्व किया हो, अब आप एक्सरसाइज 2 एक्सरसाइज 3 को भी सॉल्व करने का वक्त आ गया है, समझे। तो 180 प्लस is a very good, बहुत अच्छा स्कोर है, प्राउड ऑफ you score है, समझ में आया? इनफैक्ट प्राउड सब पे है, समझे कि नहीं समझे। <clears throat> अब जिनका इस कैटेगरी में लाई करता है, ठीक है, 100 से लेके 180 वाली कैटेगरी में आपको क्या करना है, आपने अब तक जो पढ़ाया, वैसे जो अब पांच चैप्टर्स हम पढ़ने वाले हैं वो तो I believe सभी ने छोड़े होंगे या अपने पुराने एक्सपीरियंस के बेसिस पे पेपर दिया होगा। अब जो आपने जितने भी चैप्टर्स प्रिपेयर करके गए तो पक्का आपने उसमें कुछ ना कुछ टॉपिक्स छोड़े हैं, ठीक है, हाँ, because silly mistake इतनी ज्यादा नहीं होती है, इसमें साफ साफ स्कोर में समझ में आ रहा है कि आपने कुछ चैप्टर्स छोड़े हैं। तो वापस left out topics, left out topics पे आप ध्यान देंगे। जो भी छोड़ा हो, जो भी आपने केमिस्ट्री छोड़ी हो, फिजिक्स छोड़ी हो या मैथ्स छोड़ी हो, या मैथ्स के अंदर एक चैप्टर पढ़ा उसका कुछ पार्ट छोड़ा हो, अब उन चैप्टर्स को आपको कंप्लीट करना है, उन पे पूरा पूरा टिक लगना चाहिए कि हाँ सर, समझे कि नहीं समझे। लेफ्ट आउट टॉपिक्स पे आपको ध्यान देना है। प्लस प्रैक्टिस तो है ही बेटा ऑब्वियसली, क्योंकि बिना प्रैक्टिस के तो सर नंबर नहीं आते। जो लोग बोल रहे हैं सर मैथ्स टफ आई थी, तो बेटा बिलीव you मी 2022 के कंपैरिजन में तो सस्ती थी मैथ्स। लेंदी हो सकती है because maths में कैलकुलेशन करनी पड़ती है, बिना कैलकुलेशन के कुछ नहीं होता है गणित में, समझ में आया? हाँ है ना, बिना कैलकुलेशन के कुछ नहीं होता है गणित में। और एक जनरल ऑर्डर जो पेपर में दिया जाता है, लाखों करोड़ों बार समझाने के बावजूद भी हम ऐसे अटेम्प्ट करते हैं और कई कई बार सर हम ऐसे पहुंच पाते हैं और कई कई बार हम ऐसे। पूरी पूरी मैथ अटेम्प्ट करने वाले बहुत कम वैरायटी देखी जाती है because वो फिजिक्स केमिस्ट्री में उलझे रहते हैं, ठीक है। तो आपका स्कोर मैथ्स में कम आ रहा है, उसका एक मेजर कारण ये भी है कि मैथ्स सबसे लास्ट में होती है, समझ में? हाँ है ना। आप फिजिक्स और केमिस्ट्री में इस बात से कितने लोग एग्री करते हैं?
कि हाँ भाई मैथ्स लास्ट में थी, इस वजह से सर हम उसमें लास्ट में ही पहुंच पाए। और जब हम पहुंचे तो आइडियल टाइम ये नहीं है कि एक घंटा एक घंटा एक घंटा, नहीं जी, केमिस्ट्री तो थर्टी मिनट्स मैक्सिमम या फोर्टी फाइव मिनट्स चलो बच्चों के हिसाब से, फिजिक्स भी फोर्टी फाइव मिनट्स वाली ही आई थी इस बार, तो पैंतालीस पैंतालीस तो सर समझ गए, बाकी टाइम कहां था भाई? यस, ये जो आपने टाइम आपका गायब हुआ है, आप अगर ध्यान से देखोगे तो सर क्वेश्चंस में उलझन में लगे में, वहां बैठकर उस पर सोचने में हमने टाइम वेस्ट किया है, सवाल को काट के फिर से करने में हमने टाइम वेस्ट किया है, इसका फॉर्मूला क्या होगा ये बात वहां बैठ के सोचने में हमने टाइम वेस्ट किया है, बताया तो था याद नहीं आ रहा है, समझ में? That means lack of practice, lack of lack of test attempting strategy, आपने टेस्ट अटेम्प्ट ढंग से नहीं किए जो कि आपको बोला जाता है। तो अगर आप लास्ट में पहुंचोगे मैथ्स में तो ऑब्वियसली मैथ्स डिफिकल्टी लगेगी, क्योंकि बच्चे आपके पास चालीस मिनट करने हैं आपको पच्चीस सवाल, चालीस मिनट में मैथ के पच्चीस सवाल चाहे कितनी आसान बना दो नहीं सॉल्व होते हैं, समझ में? हाँ, तो आपको कम से कम डेढ़ घंटा या सवा घंटा निकाल के रखना चाहिए मैथ्स के लिए। और मैथ्स जो है वो रैंक में डिफरेंस दिलवाती है, समझ में? हाँ, क्योंकि बहुत सारे लोग जनरली यही कमेंट देखा जा रहा है पिछले चार पांच सालों से कि भैया मैथ्स डिफिकल्ट है, मैथ्स डिफिकल्ट है, मैथ्स बहुत लेंदी है, पीछे आती है। मतलब ये बच्चे नहीं बोलते कि लास्ट में आती है, बट हमें पता है ना आप वहां पहुंचते ही बहुत लेट हो, ठीक है, समझाएं? तो लैक ऑफ प्रैक्टिस जिन जिन की है, आप अब एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो आपने एक्सपीरियंस कर लिया है कि JEE Mains क्या होता है, वो क्या पूछता है। कितने लोग ईमानदारी से अपने दिल पे हाथ रखते हुए ये बात बताएंगे कि हाँ सर, जो चैप्टर्स हमने पढ़ के गए थे, जो आपने यहां पढ़ाए, उनमें वही बातें आई, उनमें वही बातें आई जो आपने बताई, ऐसी कोई नई फैंसी चीज, दुनिया से हट के चीज हमें वहां देखने को नहीं मिली। एग्री करते हो क्या? ईमानदारी से बताइएगा। जो बच्चा ये लिख रहा है कि सर मैथ्स में सिर्फ छह सवाल ही सही हुए, बेटा ये बताने वाली बात नहीं है, ठीक है, ये छुपाने वाली बात है, इसको इंप्रोवाइज कीजिए। गलती पहचानो कि क्या गलती हुई, कहां तुम लैग कर रहे हो। एग्री? जो बातें बताई गई थी थ्रू आउट the session, वापस ईमानदारी से दिल पे हाथ रख के कि अगर आप उसको फॉलो करते तो ज्यादा ट्रेमेंडस, या फिर मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि सर उनको फॉलो करते रैंक वन आ जाती, नहीं, बट जिस स्कोर पे आप अभी हो आराम से चालीस से लेके पचास नंबर आपके ज्यादा आते आते, और चालीस से पचास नंबर ज्यादा आते भैया कॉन्फिडेंस ही अलग होता, समझ में आया? तो जब मैं पूरी सराउंडिंग को, पूरी कहानी को देखता हूं, या एक बच्चा जो पेपर देख के आया है वो सेल्फ रियलाइजेशन कर लेता है कि हाँ भाई नंबर लाए जा सकते हैं, पढ़ने वालों के नंबर आते हैं, जो चीजें क्लास में बताई गई, अब वो क्लास जो है वो बहुत बड़े इंस्टीट्यूट की हो या किसी कोर्स की हो जिसकी फीस नॉमिनल है, बातें वही हैं।
कंटेंट वही है, चीजें वही है, आपके पास है। आप अगर डोलोगे कहीं, कहीं और भागोगे तो उसका कोई इलाज नहीं है। अभी भी बहुत सारे लोग सेल्फ रियलाइजेशन करके, बहुत सारे बोला है मैंने, not almost, बहुत सारे लोग सेल्फ रियलाइजेशन करके इस बात को फील करके, अब तक तो सिर्फ बताई गई थी, सुना था, फील नहीं किया था सर, अब इस बात को फील करके कि हाँ भाई जो क्लास में बताया जाता है वो ढंग से पढ़ लें और पीवाईक्यू सॉल्व कर लें, और अगर हम कंसिस्टेंटली पढ़ाई करते रहें तो हमारे नंबर अच्छे भले आ सकते हैं। सिक्योर रैंक, एक अच्छी रैंक JEE Mains में एक अच्छी ब्रांच, एक अच्छा एनआईटी आराम से पाई जा सकती है, आराम से। I am using the word आराम से, समझे? बिल्कुल सही, समझे कि नहीं समझे? तो इस बात को रियलाइज अगर कर लिया तो आपका डेफिनेटली 100% सेकेंड अटेम्प्ट बहुत अच्छा जाने वाला है। फर्स्ट अटेम्प्ट ड्रॉपर्स में पहले ही मान के चला जा रहा था कि आपका स्कोर थोड़ा रहेगा कम, सेकेंड अटेम्प्ट में ऑब्वियसली आपका स्कोर या वो अटेम्प्ट आपके लिए है, क्योंकि ट्वेल्थ वाले जो है वो तो बोर्ड से निकल के तुरंत ही उस अटेम्प्ट पे पहुंचेंगे, तो उनके पास रिवीजन का बहुत कम टाइम होगा। आपके पास अच्छा वाला टाइम है और अच्छे, अच्छे भले टाइम को भुनाना सीखिए प्लीज, समझ में आया? कोई ना कोई कमी जरूर रही होगी, बहुत सारी बातें तुमने अपने आप से कही होगी, कुछ ना कुछ तो अधूरा रहा है, ठीक है, है ना? और हमारे टीचर्स ने हमसे बार बार यही कहा है कि पढ़ाई करते रहिए प्लीज, ठीक है। अपनी कमियों को पूरा करते हैं और जो अपनी कठिनाइयां हैं उनको चूरा करते हैं, समझ में आया? चूर दो उनको। अभी मैं फिर बोल रहा हूं, सेम स्ट्रेटेजी पहले चल रही थी वो अभी फिर, फिर से बोली जाएगी, कोई बदलाव नहीं हुआ उस स्ट्रेटेजी में। आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट दी गई, क्या वो बेनिफिशियल थी? आपको फाइनल 50 की शीट दी गई, क्या वो बेनिफिशियल थी? आपको क्लास में पढ़ाया गया, आपने नोट्स बनाए हैं, शॉर्ट नोट्स बनाए, क्या वो बेनिफिशियल थे? क्या जो आपके शिफ्ट में सवाल आए हैं, चलो मेमोरी बेस्ड ही दिख रहे हैं, क्या वो आपको कहीं ना कहीं इतना तो देख ही सकते हो ना भाई, तुम्हें सवाल नहीं आता बट ये सवाल कुछ पूछा गया है, इसका चैप्टर तो पता कर रहे हो, चैप्टर में जाके नोट्स पे तो ढूंढ सकते हो कि ऐसी कोई चीज बताई गई है कि नहीं, ये तो कर सकते हो ना भाई। तो जो आया है वो आपकी कॉपी में लिखवाया है, समझे? और फिर बोल रहा हूं, this is not the game of कि मेरी उंगली पकड़ लो मैं तुम्हें वहां तक छोड़ आऊंगा, नहीं है ही नहीं ये गेम, बोर्ड्स वाला गेम नहीं है जी। जो खुद सीख गया, जो खुद करना चाहता है, जो खुद सेल्फ रियलाइज कर लेगा, बाउंस बैक करेगा, अब वो 100% अभी भी बहुत अच्छी रैंक JEE Mains में निकाल ले जाएगा।